एलो ब्रेंट्स आज हम लोग कुछ वर्ड एजंपल करते हैं बाइनरी सर्च अलगॉर्थम के उपर और और लोग कैसे लिखी जाती है यह दोनों चीजे आपको इसले वीडियो लेक्टर्स में कराई जा चुकी है आज हम लोग इस पर कुछ वर्ड एजंपल करते हैं सो फर्स्ट वी राइट शॉल्ड एग्जाम्पिल्स अन बाइनेरी सर्च एलिगर्थम ठीक है अब इसमें देखे क्या दिया हुआ है कि माने जिए क्वेस्टन नमबर बन दिया हुआ है ठीक है इसमें क्या है कि लेट डाटा भी दा फॉलोइंग सॉर्टेड थर्टीन एलिमेंट अरे ठीक है तो मतलब कि मान लिजे आपको कोई एरे दी हुई है डाटा के नाम से ठीक है और इसके अंदर कितने एलिमेंट है इसके अंदर देरा थर्टीन एलिमेंट और ये एरे जो है चुकि आपको बाइनेरी सर्च करना है तो अब वेसी बात है कि इसको सॉर्टेड ओर्डर में ये एरे होगी तुमाने जे इसमें एलिमेंट है 11 ठीक है 22 30 33 40 44 55 65 60 66 77 80 88 और 99 ये तेरा एलिमेंट है एक, दो, ती, चार, पाँच, छे, सार, ताट, नो, दस, क्यारावार, तेरा तेरा थर्टीन एलिमेंट एरे और इसका नाम है डेटा अब हमें क्या करना है कि we apply the binary search to data for different values of item अब इसमें हमको different values of item सर्च करना है जैसे for example suppose कीजिए हमने item is equal to dya item is equal to 40 ठीक है ये 40 हमें सर्च करना है तो अब इसमें क्या करना होगी the search for item in the array data ठीक है where the values of data beginning and data end in each stage आद अलगर्थम are indicated by circle and the value of data mid by a square ठीक है तो यानि कि ये कहां से शुरू हो रहा है इसको हम circle से दिखाते हैं data beginning तो data beginning हो जाएगा इस case में माल जब यहां दुबारा लिखते हैं 11 22 30 33 40 44 55 60 66 77 80 88 और 99 तो देखें data beginning हो गया ये ठीक है data end हो गया ये और जो mid value होगी तो इसमें mid value क्या होगी तो देखें beginning यहाँ पर क्या है beginning है यहाँ पर 1 और end क्या है end है 13 इसलिए जब आप mid value निकालेंगे तो mid is equal to क्या होता है beginning plus end by 2 तो ये हो गया आपका 1 plus 13 by 2 7 ठीक है तो data 7 मतलब 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 तो ये जो है ये देखें mid value को हमने square से दिखाया ये हो गया आपका data mid हो गया ठीक अब इसमें क्या होगा कि पहला step तो ये हो गया ठीक है अब second step में आप देखिए कि हमने कहा since 40 जो हमें search करना ये लिखा रहा है हमने 40 40 is less than क्या है mid value 55 तो क्या होगा कि जब ये 40 55 से छोटा है तो यानि कि इधर इधर की ये जो list है ये हमारे किसी काम की नहीं रही तो हम क्या करेंगे end को ुठाके ये जो end था हमारा और ये हमारा beginning था b e g तो end को उठाके हम इसको end बना देंगे mid minus one को ठीक है तो nu इसमें क्या करेंगे कि end को उठाके अब नया end जो हमारा जा जाएगा मिड माइनस वन मीड माइनस वन का मतलब एक तरह से होगया से माइनस एक छटा और डिक अब्शिएमेनट मतलब कि यह वाला शीच तो अब इसको देखिए यह 99 हटाके अब आपको यह बना देना कि अब यह हो गया हमारा नया अब इस अब इस लिस्ट में देखिए इसमें अगर मिड वैलू निकालेंगे मिड कितना आएगा तो है आपका वन प्लस एंड कितना हो गया यह एक दो 60,3,4,5,6,6 हो गया साड़े 3 मतलब 3 तो इसका मतलब क्या हुआ हुआ कि इसका मतलब यह हुआ कि एंड सो डाटा मुट कितना हो गया डाटा मुट हो गया हमारा तीसरा element यानि 30 ठीक अब आप चेक कीजिए 30 से 40 को जो element हमें ढूणना है अब हमने यहाँ चेक किया since 40 is greater than 30 तो क्या होगा कि 40 30 से जादा है यानि अब इधर की ये list बेकार हो गई हमारी मतलब अब उसमें search करने का कोई मतलब नहीं है और हमें अब जब search करना है वो search करना है केवल इसमें ठीक है केवल हमें इतने में search करना है ठीक तो इस case में since 40 is greater than 30 हम क्या करेंगे beginning को जो starting value है वो हो जाएगी हमारी mid plus 1 यानि 33 से यह हो गया हमारा mid plus 1 ठीक है मतलब 3 plus 1 चौथा element तो अब चौथा element कौन सा हुआ यहां से आप शुरू करेंगे अब इसके अंदर केवल हमें search करना है इसके अंदर तो फिर आप mid value डिका लिए mid क्या हो गया तो mid हो गया हमारा 4 plus 6 by 2 तो 4, 6, 10 बटे 2 यह कितना आ गया पांच अब data mid देखिए कितना हुआ data mid हो गया हमारा data mid यह आ गया हमारा पांचवा element एक, दो, तीन, चार, पांच 40 आ गया यह अब इसका मतलब क्या हुआ कि हमें यहां पे location मिल गया जो item हम ढूड़ रहते हैं उसका तो यहां पे मिलिख सकते हैं we have found the item in location loc loc ठीक है इसका मतलब क्या हुआ कि item की जो location हमें loc पे मिल गई और loc is equal to mid is equal to 5 यानि fifth position पे हमारा जो required element है वो हमें मिल गया और जो हमारा operation है वो successful हो गया that is successful तो इस तरह से आप question को कर सकते हैं अब इसमें क्या है कि अब इसका आप एक और हम case लेते हैं अब माली जी इसमें एक और example लेते हैं कि अब हमें क्या सर्च करना है तो इसका माली जैसी question का हम भी पार्ट लिखते हैं कि item हमारा 85 है से इसी question का हमने का कि माली जैसी बी पार्ट नाओ item इस 85 अब 85 मगर हमें सर्च करना है तो हम क्या करेंगे कि सबसे पहले पहला step initially क्या होगा बेग क्या है बेग है हमारा 1 end क्या है end है हमारा 13 mid value कितनी आ जाएगी 13 प्लस 1 14 बटे 2 यह आ जाएगा 7 और data mid देखेंगे जवाब तो data mid जो है वो आ जाएगा हमारा कितना है देखें लिस्ट में 55 अब 55 क्या है छोटा है 85 से यानि second case में आप लिखिए कि since 85 is greater than 55 इसका मतलब क्या हुआ कि जो left वाली आपकी आधी लिस्ट है वो बेकार है ठीक तो वो बेकार है मतलब कि अब नया बेग जो हो जाएगा नया बेग आपको करना पड़ेगा बेग इक्वल टू मिड प्लस वन ठीक है यह आपको करना पड़ेगा मिड प्लस वन मतलब की एट ठीक है ठीक है इसका मतलब क्या हुआ कि मिड प्लस वन एट हो गया बेग बराबर मिड प्लस वन एट हो गया तो अब नया मिड जब आप यहां निकालेंगे तो यह हो जाएगा बेग हो गया आठ प्लस एंड हो गया तेरा पटे दो तो तेरा और आठ एक्किस 21 बटे 2 कितना आजाएगा 10.5 मतलब 10 ठीक और इस mid के लिए and so data mid कितना आएगा data mid आजाएगा आपका आएगा देखिए 10 पे क्या कौन सी value है 77 77 ठीक है अब क्या होगा 77 को compare कीजिए 85 से तो हमने 3rd step लिया हमने लिखा since 85 is still greater than 77 फिर क्या होगा फिर अब left की आधी list आप फिर छोड़ दीजे ठीक है 85 is greater than 77 तो अब beginning जो हो जाएगी अब beginning हो जाएगी आपकी कहां से beginning हो जाएगी आपकी mid plus 1 से यानि mid plus 1 मतलब 10 plus 1 11 आईटम से ठीक है और अब नए mid की जो value आएगी वो हो जाएगी 11 plus 13 बटे 2 तो यह कितना हो गया 24 बटे 2 कितना आएगा 12 यह आगया और data mid कितना आजाएगा data mid आपका आजाएगा 88 ठीक है यह हो गया 88 अब 88 को फिर compare करेंगे 85 से तो अब यहाँ पर क्या आएगा यहाँ पर आएगा since 85 is less than 88 अब जब less than होगा तो right वाली जो list है right वाली जो आधी list है वो बेकार हो जाएगी तो अब इसमें क्या होगा कि end की value change होगी तो end हमारा आ जाएगा end is equal to हो जाएगा mid minus 1 mid minus 1 मतलब आपका 12 में से एक घटा दीजे यह रह जाएगा 11 ठीक है और यह end आगया अब नया mid आप निकालेंगे यहाँ पर तो नया mid आजाएगा end कितना है तो beginning है हमारा यहाँ पर दीखे 11 हो चुगा था beginning है 11 plus end भी है 11 बटे 2 यह आगया आपका सीधा-सीधा 11 और इस mid के लिए data mid की value कितनी आ रही है data mid की value आ रही है 80 ठीक इसका मतलब क्या हुआ कि observe that now अब दीखे यहाँ तक आने के बात क्या होगा कि अब आपको यह ध्यान रखना पड़ेगा कि now beginning is equal to end is equal to mid मतलब हमने is equal to 11 यह आ गया अब इसमें क्या होगा कि अब इसमें यह होगा कि since 85 is greater than 80 ठीक है 85 की value 80 से ज्यादा है तो bag has its value changed by bag equal to mid plus 1 equal to 12 ठीक है अब यहाँ पर हम लिखेंगे since 85 is greater than 80 bag has its value changed by its value changed by bag equal to bag beginning is equal to mid plus 1 mid plus 1 मतलब 11 plus 1 is equal to होगा आपका 12 ठीक है लेकिन अब क्या होगा कि but now bag is greater than end अब यहाँ पर क्या होगा कि but now bag क्या आ जा रहा है bag is greater than end हो जा रहा है क्योंकि end आपका भी कितना end 11 ही रहे गया और bag जो है beginning 12 हो जा रहा है तो इसका मतलब क्या हुआ कि hence item does not belong to data इसका मतलब यह हुआ कि hence item जो item 85 धूड रहे थे वो अपनी list में नहीं है hence item does not belong to data यानि सर्ज जो है हमारा वो unsuccessful हो गया clear अब यह जो steps हमने आपको theoretically लिखा है इनी steps को देखिए हम यहाँ पर आपको numerical value में लिख दे रहे हैं कि देखिए पहले सबसे पहले क्या हुआ पहले आप यह list लिखिए ग्यारा 22 30 33 33 40 44 55 60 66 77 80 88 99 ठीक पहले यह सिरी थी अब इसमें हमें मालूम है कि beginning और end को circle से दिखाते हैं तो beginning यह था end यह था और जो mid था वो था यह ठीक फिर पहले step के बाद जब हमने compare किया तो क्या हुआ कि अगर हम इस values को लिख लेते हैं फिर से 1 22 30 33 40 44 55 60 66 77 80 88 और 99 तो पहले step के पाद क्या हुआ कि जब हमारी value आई की left वारी list बेकार हो गई तो फिर हमारा बेग आ गया यहाँ पे and यहीं पे रहा और mid value जो हो गई वो हो गई 77 जो हमने theory में भी आपको कराया है उससे आप match कराते जाए यहीं आता जाएगा ठीक फिर तीसरे step में क्या हुआ जब फिर हमने compare किया ठीक है 30, 33, 40, 44, 55, 60, 66, 77, 80, 88, 99 जाए तो अब 3rd step में क्या हुआ कि तब फिर हमने देखा कि इससे जो लेफ्ट साइट की जो लिस्ट है वह हमारे काम की नहीं है तो बेग हो गया आप हमारा 80 पे and हमारा यहीं पे रहा और mid value हो गई हमारी 88 ठीक यहां तक आ गए अब 4th step में क्या हुआ 88 जब हमने compare किया तो 88 is greater than 85 या जैसे कह लिए 85 is less than 88 तो अब हमें क्या करना था हमें इसके left पर ढूणना था लेकिन जब left पर ढूणने चले तो माली जंग में लिखा यह values लिख दी हमने ठीक है अब इसके बाद जब हम इसके left पर ढूणने चले गए तो beginning तो हो गया 80 ठीक है और लेकिन यहां पर हमको यह clear हो गया कि चुकि यह beginning is greater than end beginning is greater than end तो इसका मतलब क्या हुआ यहां पर हमारा result आ गया इसाब यह value इसमें नहीं है यानि हमारा यह जो result आया यह हो गया unsuccessful अन successful यानि यह data item जो 85 हम भूड रहे थे वो हमारे array में जो data नाम की हमारी array है उसके अंदर नहीं है ठीक है तो यह यह चीज़ आपको इस तरह से आप binary search algorithm को perform कर सकते किसी भी array के लिए अब इसमें हम बात कर लेते हैं कि complexity of the binary search algorithm ठीक है अब हम लोग बात करते हैं complexity of the binary search algorithm देखे complexity की जब आप बात करेंगे यहाँ पर हमने लिखा complexity of the binary search algorithm इसमें क्या होगा कि the complexity is measured by the number fn of compression to locate item in data where data contains n elements observe that each compression reduce the sample size in half hence we require at most fn compressions to locate item where 2 की power fn should be greater than n और इसको हम equivalently लिख सकते हैं equivalently fn is equal to log 2 के बेज़ पर n प्लस 1 ठीक है तो this is the running time for the worst case is approximately equal to log 2n तो यह complexity आती है binary search algorithm की तो इसका मतलब अगर हम worst case के लिए बात करें worst case के लिए तो जो running time आएगा वो आएगा हमारा log 2 के base पर n ठीक है इसके बाद one can also show that the running time for the average case is approximately equal to the running time for the worst case तो इसमें आप यह भी देखेंगे कि average case के लिए और चाहे वर्स के लिए रनिंग टाइम यही आएगा ठीक है अब इसमें एक छोटा सा question आपको करा दे कि suppose data contains one like element मालीजे लेट data data जो array है that contains एकाई दाही सेकड़ा अजार तसजार लाग यह वन मिलियन जो है element size के अदर तो अब इसमें क्या होगा कि आप यह ध्यार्ट रखिए कि 2 की power 10 क्या होता है 2 की power 10 हमें पता होता है कि 1 0 2 4 होता है और 1 0 2 4 क्या होता है 1000 से ज़्यादा होता है तो इसका मतलब की and hence 2 की power 20 क्या होगा 2 की power 20 होगा आपका is greater than 1000 का cube यानि 1000 का cube का मतलब यह हो गया कि 1 0 0 0 0 0 0 ठीक है तो accordingly using the binary search algorithm one requires only about 20 comparisons to find the locations of an item in a data array of 1 million elements तो इसी ये बात निकल के आती है कि अगर आपके पास data element में 1 million elements है elements requires only 20 comparisons 20 comparisons ठीक तो ये example देखे आपको समझाना था अब इसमें कुछ limitations भी होती है binary search algorithm की वो आप जान लिजे क्या होती है limitations of binary search algorithm ठीक है इसकी limitations क्या क्या होती है पहला क्या है कि since the binary search algorithm is very efficient it requires only about 20 comparison within an initial list of 1 million elements why would one want to use any other search algorithm because of two reasons इस algorithm में actually अगर इतनी efficient है कि 1 million data में अगर कोई data आपको ढूटा है तो केवल 20 का प्रिजन करना पड़ता है तो हर जगा यही use होनी चाहिए लेकिन ऐसा नहीं है क्योंकि इसके साथ कुछ limitations है पहली limitation क्या है कि the list must be sorted तो जो list आपको इस list में आपको data ढूरना है दो वो list जो है list must be sorted ठीक और दूसरा क्या है one must have direct access to the middle element in any sublist कि किसी भी sublist का जो middle element है middle element उस पे हम direct access कर पाए ठीक है तभी तो compare करेंगे न उसको तो ये दो चीज़े एक तो list sorted होने चाहिए दूसरा की middle element पे direct access होना चाहिए इन दोनों condition की वज़ज से दिक्कत आयाती है इस element इस searching algorithm को हर जगा use करने में क्योंकि इसका मतलब यह हुआ है जो हमने लिखा है कि direct access to the middle element this means that one must essentially use a sorted array to hold the data but keeping data in a sorted array is normally very expensive when there are many insertion and deletion तो array अगर आपको sorted array चाहिए तो वी कह रहा है कि अगर जहां पे बहुत ज़्यादा insertion और deletion होता है वहां पे array को sorted रखना बहुत expensive पड़ता है तो accordingly in such situation one may use a different data structure such as a link list or a binary search to store the data तो जहां पे insertion और deletion बहुत ज़्यादा होता है वहां पे array को sorted बनाए रखने में काफी costly बैटता है काफी expensive होता है तो इसलिए sorted array बनाए रखने में जो इतना expensive पड़ता है उसकी बजाए लोग क्या करते हैं कि दूसरा data structure यूज़ कर लेते हैं तो आई होब कि आपको यूज़ करने से motivation बढ़ता है अमनों का और notification bell को जरूर अन कर दिजए ताकि next video की information आपको time से मिल सके Thank you